तो आदाब, नमस्कार, मैं Sadar Saifi और आप देख रहे हैं कृषि जागरण के हमारे ख़ास प्रोग्राम Farmer The Journalist. दोस्तों, आज बात करेंगे हम किसानों के लिए एक सबसे उपयोगी छोटा सा स्मॉल बिजनेस है और जिसको कहेंगे पोल्ट्री फार्म। पोल्ट्री फार्म से लगातार किसान एक अच्छा छोटी रकम में एक अच्छी छोटी रकम लगाने के बाद एक अच्छा बिजनेस जनरेट कर रहे हैं और लगातार किसान जो है इसमें काम भी कर रहे हैं और कम जगह के साथ साथ कम पैसों के साथ साथ में किसान लगातार अपना इस बिजनेस को बढ़ा रहे हैं। और अपने वीडियो के माध्यम से मैं आपको इस चैनल के माध्यम से बताना चाहूँगा कि कैसे करके इसको लगाया जाए और कम बजट में एक अच्छा मुनाफा कैसा कमाया जाए। तो दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है हमारे नए ब्लॉग में हमारे चैनल कृषि जागरण के माध्यम से। आज हम आपको बताएंगे कि मुर्गी फार्म यानी मुर्गी पालन का जो कार्य है किसानों के लिए कितना लाभदायक है और किसान किस तरह से इसका काम करने के यानी मुर्गी फार्म करने के बाद किसान किस तरह से लाखों रुपए कमा रहे हैं। जैसा कि आप वीडियो में देख रहे हैं, ये छोटे छोटे बच्चे हैं और इनकी लगभग 15 से 20 दिन की अभी आयु है और 20 दिन में अभी इनका आकार लगभग 200 से 300 ग्राम तक के हैं ये, क्योंकि ये प्रति बच्चा, जैसा कि हमें इस पोल्ट्री फार्म के एक ऑनर जो हैं अभी जिनसे हमारी वार्ता हुई, उन्होंने बताया कि प्रत्येक बच्चा जो है लगभग 20 रुपए के समथिंग मिलता है और जब जब पूरा बढ़ जाता है तो ये 50 से 60 रुपए तक लगभग 2 महीने में कंप्लीट हो जाता है और 2 महीने में लगभग ये बच्चा 60-70 से लेकर 100 रुपये तक की रेंज में बिक जाता है और किसानों के लिए एक अच्छी इनकम का जरिया है। किसान भाई अपने अपने खेतों में अब लगातार देखा गया है कि अपने अपने खेतों में एक झोपड़ी बना के और इसका पूरा जो फाउंडेशन होता है वो बना के जो पोल्ट्री फार्म को लगातार लगा रहे हैं और महीने पे लाखों रुपए की जो है इनकम को जनरेट कर रहे हैं। हमारे इस पोल्ट्री फार्म के जो ऑनर हैं उनसे भी हमारी बात हुई और उन्हें पूरी जानकारी दी कि किस तरीके से इस का उपयोग किया जाए और इस पोल्ट्री फार्म को खोला जाए और कैसे करके इसकी इनकम की जाए, क्योंकि किसानों के लिए एक अच्छा बिजनेस है। और अधिकतर देखा गया है जो पश्चिमी उत्तर प्रदेश में किसान भाई लगातार पोल्ट्री फार्म लगा रहे हैं, क्योंकि जिस हिसाब से शादी विवाह पार्टी में जो एक रिवाज चल गया है उस हिसाब से मुर्गे की यानी चिकन का मार्केट काफ़ी बड़ा है। आइए बात करते हैं हम उस किसान से जिन्होंने ये पोल्ट्री फार्म लगाया है, वो बताएंगे आपको इसके बारे में पूरी जानकारी के साथ।
और ये जानना चाहते हैं, ये पोल्ट्री फार्म के रूप में आप एक किसान के रूप में आपने एक पोल्ट्री फार्म की शुरुआत की है और इसकी शुरुआत कैसे की जाए और इसमें किसानों को कितना लाभ हो सकता है, कैसे करके इसकी शुरुआत की जाए?
इसकी शुरुआत जो है सबसे पहले जो है हमें टीन शेड डलवाना पड़ता हैगा, उसको फाउंडेशन बनाना पड़ेगा।
पूरा फाउंडेशन बनाना पड़ता है। हाँ,
टीन शेड हो तो बेहतर रहता है, और वैसे हल्के किसान जो हैं वो छप्पर में भी पाल लेते हैंगे, लेकिन टीन शेड बेहतर रहता है। और उसके बाद जो है चूज़ा की शुरुआत होती है। चूज़े हमें ख़रीदना पड़ते हैंगे। चूज़ा जो है मार्केट में अवेलेबल है और
क्या क्या रेट में या सैकड़े के हिसाब से या क्या किस हिसाब से,
वो समय समय पर रेट अलग अलग होते हैं। और कभी हमें 20 रुपये का बच्चा भी मिल जाता है, कभी 25 रुपये का, कभी 30 रुपये का, कभी 40 रुपये का।
कितने दिनों में पूरा हो जाता है ये बेचने लायक?
ये बेचने लायक 35 से 40 रोज़ में पूरा हो जाता है।
अच्छा, तो क्या रेट इसका बिकता है, बिक्री में क्या आता है ये?
रेट जो है मंडी के हिसाब से इसके तय होते हैं। अब इस समय जो है मंडी बहुत डाउन है, तो ये समझिए कि 75-80 रुपये की मंडी चल रही है।
कितना एक्सपीरियंस है आपको इस कार्य में?
मुझे 5 साल 6 साल हो गए हैं काम करते हुए, छठी साल है।
अच्छा, तो इसमें आपको लगता है कि एक तरीके से अच्छा छोटा छोटा बिजनेस के साथ साथ एक अच्छा इनकम भी है और आपकी जो ज़रूरतें हैं ये पूरे हो रही हैं।
हाँ, एक फार्मर अगर ख़ुद अपने स्तर से सारा काम करेगा तो प्रॉफिट का ठीक ठाक है, कमा सकता है।
अच्छा, तो एक साल में लगभग कितना बच्चा आप जो पूरे रूप से लाते हैं और मतलब कंप्लीट कर
एक साल में हमारे 6 कहते हैं 6 फेर निकल जाती हैं, 6 शिफ्टें हाँ उसकी निकल जाती हैं।
6 शिफ्ट में?
तो हर शिफ्ट में यह है कि बच्चे के ऊपर डिपेंड करता है कि कितना बच्चा पढ़ रहा है, उसी हिसाब से प्रॉफिट होता है।